Hi guys, welcome to the video. आज के video में हम डिस्कस करेंगे how to stop procrastination, कैसे बार-बार चीज़ों को टालना बंद करें और अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से कैसे अपना काम सही तरीके से करें। इससे पहले कि आगे बढ़ें, मैं आपको बताना चाहूँगी कि सभी स्टूडेंट्स यूज़ कर सकते हैं कोड टॉप टेन का, और नया बैच हमारा शुरू हुआ है मिशन ias फाउंडेशन 2026 के लिए। तीन साल का बैच है, हर दिन सिर्फ एक ही क्लास होगी, एनसीईआरटी से शुरू करते हुए पूरा करंट अफेयर, ऑप्शनल सब कुछ कवर हो रहा है। और जो स्टूडेंट स्कूल के बच्चे हैं, कॉलेज के बच्चे हैं, तो उनके लिए ये हमने शुरू किया है। तो यूज़ कीजिए टॉप टेन। और आप मेरे से पर्सनली भी टेलीग्राम के थ्रू कनेक्टेड रहिए, Aartee Mishra Unacademy के नाम से आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और यहाँ से आप जो है मेरे साथ जुड़े रहिए, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, ठीक है। और वहीं पे आपको हमारा जो है ग्रुप मिल जाएगा, हमारा चैनल मिल जाएगा, डेली क्लासेस का अपडेट आपको वहीं से मिलेगा। तो आइए शुरू करें और आज की बात को ज़रा ध्यान से समझें। देखिए, सभी के साथ ये एक प्रॉब्लम होती है कि procrastination हो जाता है, ठीक है, ना चाहते हुए भी हम चीज़ों को टालते रहते हैं, डीले करते रहते हैं और कभी-कभी उसके वजह से हमें बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ जो आपको समझनी है ना कि कोई भी काम अगर आपको करना है ना, तो सबसे पहली बात उसको जल्दी से जितना पहले ख़त्म करोगे उतना टाइम ना बचता है और आपका जो माइंड है ना उतना ही फ्री रहता है। तो जितना आप किसी चीज़ को टालते हो उतना ही आपका जो माइंड है वो उसके बारे में सोचता रहेगा कि अरे यार ये मेरा काम पेंडिंग है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। तो आपका जो मन है ना वो फोकस नहीं कर पाएगा, आपको स्ट्रेस होगा। और स्ट्रेस क्यों होता है? स्ट्रेस का मतलब पता है क्या है? जब आपको कोई काम जो है आप कर रहे हो और आपका जो दिमाग है वो अलग है, मतलब फिजिकली आप कहीं और हो, आप जो है कुछ और कर रहे हो, कहीं और मौजूद हो, पर आपका माइंड जो है वो कहीं और है, मेंटली आप कहीं और हो, तभी स्ट्रेस होता है। अगर हमारी बॉडी और हमारा माइंड एक साथ अलाइन हो जाए और एक जगह पर कंसंट्रेट करे तो कोई स्ट्रेस नहीं होगा। तो स्ट्रेस का सबसे बड़ा कारण ही यही है कि हमारा माइंड फ्री नहीं हो पाता है, क्योंकि हमें हमेशा एक बर्डन फील होता रहता है कि यार मेरा ये काम जो है मेरा अभी बचा हुआ है, पेंडिंग है। और वो जो काम होता है ना वो पाइल अप होता रहता है, वो काम, वो प्रॉब्लम वो बड़ी होती जाएगी, वो पाइल अप होता जाएगा जितना आप उसको टालोगे। तो आपको सबसे पहले जो है, जब भी आपको जैसे मान लो कि अपना रूम क्लीन करना है, लेट्स से छोटी सी चीज़, ठीक है, आपको मान लो अपना टेबल क्लीन करना है, आपको अपना रूम क्लीन करना है, आपको अगर लगता है कि यार मुझे थोड़ा जो है रेस्ट करना है, आराम करना है, उसके बाद मैं कर लूँगा, तो आप ये सोचो कि यार आप इसमें कितना टाइम लगता है, पाँच मिनट का काम है, उसको आप पाँच दिनों तक टालते रहोगे, फिर क्या होगा?
ऐसा तो है नहीं कि वो काम पाँच दिन बाद करोगी तो आसान हो जाएगा या अच्छा हो जाएगा, नहीं, उल्टा वो चीज़ और ख़राब हो जाएगी और आपका टाइम भी वेस्ट होगा। तो छोटी सी चीज़ है, मान लो कि भाई अगर डेली आपको थोड़ा सा एमसीक्यू सॉल्व करना है या डेली आपको थोड़ा सा पढ़ना है, डेली आपको न्यूज़पेपर ही पढ़ना है, आप रोज़ टाल रहे हो कि नहीं यार आज नहीं पढ़ूंगा कल पढ़ लूँगा, देखता हूँ कल कर लूँगा, टुमारो टुमारो। तो इस चक्कर में क्या होता है, इस चक्कर में वो जो चीज़ें हैं वो एक हैबिट में बदल जाती हैं और फिर आपको लगता है चलो छोड़ो रहने दो। इस चक्कर में क्या होता है ना कि हमारा वक्त भी बर्बाद होता है, रिसोर्सेज बर्बाद होते हैं, माइंड हमारा रेस्टलेस रहता है, प्रॉब्लम्स हमारी पाइल अप होती रहती हैं और इस इशू की वजह से हम हमेशा परेशान रहते हैं, हम अलाइन नहीं हो पाते, हम ऑर्गेनाइज नहीं हो पाते। तो इसको ठीक कैसे करना है, सबसे पहले इसके लिए राइट थिंकिंग चाहिए कि भैया सोचो क्यों कर रहे हो टालने का काम। कोई भी चीज़ दिखे ना सामने से उसको निपटा दो, किसी भी चीज़ को छोड़ो मत, ठीक है। कोई भी काम आपको लगता है कि मैं यहाँ पे अभी ये काम कर सकता हूँ, हिम्मत है, ताकत है, तबीयत सही है, मन अच्छा है तो कर लो। ये सोच करके कि चलो बाद में कर लूँगा, बाद में देख लूँगा, कल देख लूँगा, कल कर लूँगा, ये जो चीज़ है ना ये कभी नहीं। जब भी आपका माइंड आपको बोले ना कि यार अभी नहीं चलो बाद में करते हैं, तभी उसको समझाओ कि क्यों नहीं, क्यों बाद में, राइट नाउ, अभी करो, अभी करो, ख़त्म करो, सुलझाओ और इस चीज़ को आगे मत बढ़ाओ। अपने माइंड को इंस्ट्रक्शन देना ज़रूरी होता है और थोड़ा सा सोचना चाहिए कि किसी भी चीज़ को टालने से कोई चीज़ आसान नहीं बल्कि मुश्किल होती है। तो जितना आप किसी चीज़ को टालोगे वो उतना ही मुश्किल होगा, उतना ही ख़राब होगा। जितना आप चीज़ों को क्लियर रखोगे, क्लीन रखोगे, आपके आसपास का एनवायरनमेंट अगर क्लीन है, आपका अगर वर्क लाइफ बैलेंस में है, तो चीज़ों में ज़्यादा सक्सेस भी मिलेगी और अच्छे से आप कर पाओगे। तो थिंकिंग अच्छी होनी चाहिए और समझदारी होनी चाहिए, इतनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि मैं जितना procrastination करूँगा मेरा उतना ही लॉस होगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप फॉलो करें और ये नया बैच है इसे ज्वाइन कीजिए। और जिन स्टूडेंट्स को आरंभ बैच ज्वाइन करना है वो भी टॉप टेन का कोड यूज़ कीजिए, बिकॉज अभी क्या हो रहा है, टॉप टेन के कोड से आपको मिल रहा है फ्लैट ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट। तो टॉप टेन का कोड यूज़ कीजिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट लीजिए। जो लर्नर्स हमारा प्रीलिम्स क्रैक कर रहे हैं उन्हें मेंस हम लोग फ्री में तैयारी करवा रहे हैं, दिल्ली में आप फ्री में प्रिपेयर करो, ऑफलाइन ऑनलाइन सेंटर्स का एक्सेस। सो यूज़ कीजिए code top ten and you can call on this number to take the subscription, to you know uh, ask your queries, ask your doubts, use the code top ten and join me in you know our new channel. Telegram का नया चैनल है, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए और वहीं से हम जो है जुड़े रहेंगे। आज के लिए इतना ही guys, thank you so much for watching.